तो आज में लेके हाजर हूँ with some super quick and super simple DIY के साथ तो हम आज बनाएंगे ये stunning and beautiful सा flower chandelier कुछ fairy lights and lamps के साथ मैंने कुछ इस तरीके से इसे setup create किया है अपने living room में तो चलिए जल्दी से देखते हैं इसे हम केसे बनाए तो मैंने लिया है एक bamboo basket I think I got it from local market and it cost me around 40 to 50 rupees then सबसे जरूरी item हम लेंगे ये एक floral form इसे हम cut करेंगे according to our basket size well तो मैंने कुछ इस तरीके से इसे knife के help से cut कर लिया है तो इसे basket में stick करने से पहले हम इसका hanging arrangement करेंगे तो मैंने एक rope लिया है और इसे पीछे से जहां पर पी थोड़ी gap दिख रही है ना वहां से कुछ इस तरीके से मैंने rope insert कर लिया है तो इसके बाद मैंने double sided tape के help से foam को basket में stick कर लिया है तो आपके पास जो कोई भी hanging flowers है उसे आप use कीजिए तो मैंने यहां कुछ इस तरीके से flowers यूज किये हैं और उसे foam में बस क्या करना है insert कर लेना है flowers, leaves जो भी आपके पास available हो वो आप use कीजिएगा अगर आपके पास नहीं है यह सब तो आजकल Amazon में बहुत ही affordable price में यह सारे जो hanging artificial flowers and leaves से इस सब available होता है तो मेरा यह stunning सा flower chandelier बनके ready है और मैंने कुछ इस तरीके से इस से decorate किया है तो अगर आपको मेरी आज की यह super quick सा idea पसंद आई हो देन like, share and subscribe to my channel So, see you soon, take care, bye bye कर दो अपके है